बुलंद शहर की स्याना कोतवाली के पास कस्वे में कन्या पाथ शाला स्कूल की छट पर पड़ा मिला 25 वर्षिय युवक का शब सुचना मिलते ही मौके पर पहुँचे पुलिस अधिकारी मृतक युवक के मामा द्वारा मिली जानकारी के अनुसार जन्पद हापोर के थाना बाबुगर्ग शेत्र के गांव छपकोली का निवासी है युवक बच्पन से ही स्याना महूला पुडा में अपने मामा राजेंडर के यहां रहता था मृत अवस्था में कस्वे के ही कन्या पाठशाला स्कूल की छट पर पड़ा मिला युवक का शब वही मृतक युवक इश्वर 25 वर्षिय पुत्र गंगा शरंड के मामा राजेंडर और रंजीत का कहना है काफी समय से सभी नशे का आदी था युवक आए दिन तरह तरह के नशे करता था नशा करने से रोपने और रांखने पर मार्पीट के लिए आमदा हो जाता था घर में तोड़ पोड़ भी कर देता था घर से लड़कर कई दिन से गायब था इसकी शिकायत भी मृतक युवक के मामा ने स्थानिय महिला चौकी पर की थी फिलहाल पुलिस ने पंचनामा भर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है उसके बाद भी पता चल सकेगा युवक की मौत का कारण क्या रहा फिलहार परिजनों का रूरो कर बुरा हाल गुलंद शहर से एक नाम खान की रिपोर्ट कर दो को कर दो दो पता है किया नाम है आपका क्या मामला हुआ आपका एक भांजा लगता था लड़का कन्या पाट चाला स्कूल की छट पर सका सब्सक्राइब करें कई साल से अब नसा पत्ता करें तो हम से तो छुपके रहता हम जरा बहुत गाट है कल पीजने बोड़ फोड़ा है विजली विजली प पुरा मामला अभी एक सब यहां पड़ा मिला है और क्या लगता था यह सब तरह का तो नसा करता था और भांग भी शिक्मणा हर तरह का नसा करता था आस सुबह घर चे नादो का निकला और इसके बार नहीं हाई है अच्छा पर कन्या पाट साला स्कूल की छट पर एक सब बड़ा मिला है जब क्या है पूरा मामला अब पूद्रें इस्वर रहें मामन का और गंगा शरन यह चक्रॉली हापोड के रहने वाले हैं अपनी मामा की घर यह रहती थी बचपन से यहीं काराई शोईती और आज इसका मिला है इनके मामा दारा बताया गया कि नश्य परता पर लगबग रह रहा था यहां बचपन से यहीं पैदाई शोईती इनके मामा दारा बताया थी जबताया